आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे होंगे और ये हमारे देश के क्रम में अगर आप लोग बात करें तो तीसरे राष्ट्रपति थे। और आप देखिए अगर मुस्लिम में बात करें तो हमारे देश के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे। इनका नाम Dr. Zakir Hussain था। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य चर्चा करेंगे, इनके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देखेंगे। एक और पिक्चर देख लीजिए, ये आप देखिए हमारे देश की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को आप लोग देख रहे हैं और ये आप देखेंगे Dr. Zakir Hussain आपको देखने को मिलेंगे। अगर हम लोग इनके जन्म की बात करें तो Dr. Zakir Hussain का जन्म 8 फरवरी उन्नीस अठारह सौ संतानवे को हैदराबाद आंध्र प्रदेश के सुभ्रांत परिवार में हुआ था। एक बार आप लोग आंध्र प्रदेश देख लीजिए और तेलंगाना देख लीजिए, क्योंकि आप देखेंगे कि जो हैदराबाद है ना वो पहले आंध्र प्रदेश में पड़ता था। अब आप देखिए 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग करके तेलंगाना राज्य बना था, तो अब हैदराबाद तेलंगाना में है। आंध्र प्रदेश की बात करें तो आप देखेंगे कि ये भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। अमरावती इसकी राजधानी, इसकी सीमा उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु से लगती है। और विधानसभा में 175 सीटें हैं, विधान परिषद में अंठावन सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें देखने को मिलेंगी। एक लाख बासठ हजार नौ सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है ये, ठीक है। और वहीं अगर हम लोग तेलंगाना की बात करें तो हैदराबाद इसकी राजधानी देखने को मिलेगी आपको। और आप देखेंगे कि 2 जून 2014 में इसे राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश से लगती है। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में 119 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें 40 सीटें हैं, राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 17 सीटें हैं। एक लाख बारह हजार सतहत्तर वर्ग किलोमीटर में आपका तेलंगाना फैला हुआ है। क्या? तेलंगाना फैला हुआ है। और इनका जन्म एक शिक्षित और आर्थिक रूप से संपन्न परिवार में हुआ। इनकी माता का नाम नाजनीन बेगम था और प्लेग नामक बीमारी से ग्रस्त इनकी मां की 1911 में मृत्यु हो गई थी। थोड़ी ही दिनों के बाद इनके पिताजी की भी डेथ हो जाती है। माता पिता के कुल 7 संतानें थी, जिनमें यह दूसरे स्थान पर थे कौन? Dr. Zakir Hussain साहब। और आप देखें इनके पिताजी ने कानून के क्षेत्र में अच्छी जगह प्राप्त की थी और उनके पिताजी ने शिक्षा का महत्व जाना था और वे अपनी संतान को भी, संतानों को भी शिक्षा के लिए प्रेरित करते थे। और आप देखते हैं कि जब पढ़ा लिखा परिवार होता है तो अपने बच्चों को भी कोशिश करता है कि अच्छी ही शिक्षा दी जाए। पिताजी की मृत्यु के बाद उनकी इच्छा पूर्ति के लिए zakir hussain ने अपनी शिक्षा में किसी भी तरह की रुकावट नहीं आने दी और इनकी प्रारंभिक शिक्षा इस्लामिया हाई स्कूल इटावा से होती है। एंग्लो मुस्लिम ओरिएंटल कॉलेज, जिसे वर्तमान में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं, इसमें होती है इनकी।
और आप देखिए इस कॉलेज से कानून की पढ़ाई की और यहाँ से एमए करने के बाद वो जर्मनी चले जाते हैं और जर्मनी विश्वविद्यालय से 1926 में अर्थशास्त्र में पीएचडी की डिग्री प्राप्त की थी। तो आप सोचिए कि हमारे देश के नेता उस समय इतने पढ़े लिखे हुआ करते थे। इनके कैरियर की बात करें तो जर्मनी से पीएचडी करने के बाद वे भारत लौट आते हैं और भारत में लौट आने के बाद उन्होंने जामिया मिलिया इस्लामिया में शिक्षा सेवा प्रदान की। और आप देखिए जहां से इन्होंने शिक्षा प्राप्त की वहीं शिक्षक बन गए। 1927 में यह विश्वविद्यालय बंद होने के मार्ग पर था और इस समय इनके प्रयासों की वजह से यह संस्थान अपनी लोकप्रियता बरकरार रखने में कामयाब रहा और कुल 21 वर्षों तक इन्होंने जामिया मिलिया इस्लामिया में सेवा प्रदान की। और इस समय भारतीय स्वतंत्रता संग्राम आग की तरह भारत के हर हिस्से में फैल रहा था और एक आदर्श शिक्षक के रूप में वे महात्मा गांधी की विचारधारा को प्रचारित करने में सफल रहे। 1930 के दशक के मध्य तक इन्होंने उन्होंने देश के कई शैक्षणिक सुधार आंदोलनों में सक्रिय हिस्सा भी लिया। क्या लिया? सक्रिय हिस्सा लिया। और इनके राजनीतिक सफर की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि 1948 में नेहरू जी ने डॉक्टर हुसैन को राज्यसभा का सदस्य बनाया। और आप देखते हैं कि राज्यसभा सदस्य की अगर हम लोग बात करें तो आप देखते हैं कि आपके विधायकों के द्वारा चुना जा, चुना जाता है राज्यसभा सदस्य को। और अगर आपको राज्यसभा सदस्य बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और आप देखते हैं कि राज्यसभा में 12 सदस्यों को आपके राष्ट्रपति साहब मनोनीत भी करते हैं। फिर आप देखिए उन्नीस सौ पचपन से उन्नीस सौ सत्तावन तक वे जेनेवा में सभापति रहे। 1956 में वे राज्यसभा अध्यक्ष बन गए और साथ ही भारतीय संसद के सदस्य भी बन गए। लेकिन लगभग एक वर्ष बाद ही उन्नीस सौ सत्तावन में वह बिहार राज्य की गवर्नर यानी कि राज्यपाल नियुक्त हुए और इन्होंने राज्यसभा की सदस्यता त्याग दी। और उन्होंने इस पद पर आप देखिए उन्नीस सौ बासठ तक काम किया। उन्नीस सौ बासठ में zakir hussain देश के दूसरे उपराष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हुए और 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ से भारत के तीसरे राष्ट्रपति बन गए। और राष्ट्रपति की बात करें तो आप देखिए संविधान के भाग 5 में अनुच्छेद बावन पढ़िए आप लोग, भारत के राष्ट्रपति की बात की गई है। और इसका चुनाव कैसे होता है? लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा। फिर आप देखिए पहले मुस्लिम राष्ट्रपति बनकर इन्होंने इतिहास रच दिया और एक शिक्षक होते हुए राष्ट्रपति जैसे उच्च पद तक वे अपनी योग्यता और प्रतिभा से पहुंचे थे। अपने एक भाषण में उन्होंने कहा कि था कि भारत देश उनका घर, यहाँ उनके भाई बहन है। क्या है? भाई बहन है। फिर आप देखिए Dr. Zakir Hussain भारत में शिक्षा सुधार को लेकर हमेशा तत्पर रहे। उनका हमेशा सपना रहा है कि संपूर्ण भारत को शिक्षित देखना। अपनी अध्यक्षता में इन्होंने विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग को शिक्षा का स्तर बढ़ाने के उद्देश्य से आप देखेंगे कि गठित भी किया। और डॉक्टर हुसैन साहित्य एवं कला प्रेमी थे और शिक्षा के क्षेत्र के अलावा एक राजनेता के रूप में भी डॉक्टर हुसैन का कार्य सदैव याद किया जाता है। उन्होंने धर्मनिरपेक्षता, उदार उदार राष्ट्रवादिता के सिद्धांतों को व्यवहारिक रूप प्रदान किया और राष्ट्रपति के पद पर डॉक्टर हुसैन 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक पद पर रहे। इस समय इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी और कार्यकाल के दौरान ही इनकी डेथ हो गई थी, याद रखिएगा।
इनकी रचनाओं की बात करें तो आप देखिए कैपिटलिज्म इनकी एक रचना थी। Scale and methods of economics इनकी एक कृति थी, रचना थी। रिपब्लिक, शहीद अम्मा, शहीद की अम्मा, अंधा घोड़ा आदि, ए फ्लावर सॉन्ग, ये सब इनकी रचना है। अब आप देखिए इनके पुरस्कार भी मिले हैं इनके कामों के लिए। उन्हें उन्नीस सौ तिरसठ में भारत रत्न से नवाजा गया था। ये भारत रत्न उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुआ था। उन्नीस सौ चौवन में आप देखिए पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। पद्म विभूषण उन्नीस सौ चौवन से शुरू हुए थे। दिल्ली, कोलकाता, अलीगढ़, इलाहाबाद, काहिरा विश्वविद्यालय ने उन्हें डी लेट मानद उपाधि से भी सम्मानित किया था। और इत्या उंगली में उच्च शिक्षा के लिए सुविधा प्रदान करने के मुख्य उद्देश्य के साथ उनके सम्मान में 1970 में एक कॉलेज शुरू किया गया था। क्या कॉलेज शुरू किया गया था? अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के इंजीनियरिंग कॉलेज का नाम उनके नाम पर रखा गया था। अब आप देखिए इनकी अगर अंतिम समय की बात करें तो 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर को Dr. Zakir Hussain का असमय देहांत हो गया था। वह भारत के पहले राष्ट्रपति थी जिनकी अपने ऑफिस में ही मौत हुई थी और डॉक्टर हुसैन को जामिया मिलिया इस्लामिया के परिसर में ही दफनाया गया था। असमय देहावसान के कारण वह अपना कार्यकाल नहीं पूरा कर सके थे, किंतु भारतीय राजनीति और शिक्षा के इतिहास में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए उन्हें हमेशा याद किया जाएगा। तो ये कहानी देश के तीसरे राष्ट्रपति की है और इस तरह की जो सीरीज आपकी चल रही है राष्ट्रपतियों की, इनके बारे में हम लोग बात करते रहेंगे। और भी किसी टॉपिक के बारे में बात करनी है, किसी के बारे में बात करनी है तो उसका नाम आप लोग नीचे लिख सकते हैं, बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।